तो भाई kalki 2898 ad movie के रिलीज होने के ठीक छह दिन पहले अपने को kalki 2898 ad का सेकंड trailer देखने को मिलता है, जो कि हमको पता भी नहीं था कि वो हमारे लिए नीडेड था और उन्होंने वो दे दिया, क्योंकि kalki के इस trailer में अपने को कुछ ऐसी चीजें देखने को मिली जो कि अनएक्सपेक्टेड थी। एंड इस trailer को देखने के बाद में मैं इतना तो बोल सकता हूँ कि इस मूवी के अंदर अपने को मूवी का वीएफएक्स अपने को जरा भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। इसके वीएफएक्स को देख के मैं बोल सकता हूँ कि ये हॉलीवुड लेवल के वीएफएक्स है। तो देखो अपने को ashwathama का इंट्रोडक्शन देखने को मिल चुका है, बुज्जी का इंट्रोडक्शन देखने को मिल चुका है, बुज्जी एंड भैरवा का इंट्रोडक्शन देखने को मिल चुका है। और फिर kalki के पहले trailer में अपने को काशी शहर के बारे में और उसके अंदर इस ट्रायंगल वाली जगह के बारे में देखने को मिला था, लेकिन अब kalki के सेकंड trailer में अपने को शंबाला दिखाया गया और उससे रिलेटेड चीजें दिखाई गई है। तो चलो एक एक करके सारी चीजों के बारे में बात करते हैं। तो trailer की शुरुआत ashwathama से होती है, जहाँ पे पानी सूख चुका है और हम ashwathama के हाथ में वो मणि देखते हैं, जो कि अभी भी मिस्ट्री है कि आखिर वो मणि ashwathama के पास में कैसे है, क्योंकि श्री कृष्ण ने तो ashwathama की वो मणि निकाल के ले ली थी। तो ये चीज तो अपने को सीधा 27 तारीख के बाद में देखने को मिलेगी, लेकिन इसी सीन के बाद में अपने को शंबाला शहर का एक पूरा लुक देखने को मिलता है और इसी के बीच में हम एक काफी बड़ा पेड़ देख सकते हैं। तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज हो सकती है, एक तो ये ट्री ऑफ लाइफ हो सकता है जो कि शंबाला में है और बोला जाता है कि इस पेड़ का रस पीने से इंसान एक तरह से इनविंसिबल हो जाता है। बट यहाँ पे आयरनी की बात ये होगी कि पेड़ का नाम ट्री ऑफ लाइफ है और यहाँ पे ये पेड़ पूरा सूख चुका है। खैर ये पेड़ अपने को अनचार्टेड गेम में भी देखने को मिला था, जहाँ पे ये ट्री शंबाला में ही था। इसके अलावा यहाँ पे दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि ये ट्री ऑफ लाइफ ना हो बल्कि ये अश्वत्था ट्री हो। हालांकि पहले के टाइम पे हर एक पीपल के पेड़ को अश्वत्था ट्री ही बोला जाता था, लेकिन ये अश्वत्था ट्री अलग है। इसका वर्णन भगवत गीता के चैप्टर 15 में भी किया गया है। ये पेड़ बाकी के पेड़ से काफी अलग है क्योंकि ये कम्प्लीटली अपसाइड डाउन है। मतलब इस पेड़ की जड़ें ऊपर आसमान की तरफ है और इस पेड़ की जो शाखाएं हैं वो जमीन के अंदर है। और अगर आप नोटिस करते तो फिर ये पेड़ भी काफी हद तक वैसा ही लग रहा है, जहाँ पे ये इसकी जड़ें हैं और यहाँ पे ये सारे दूर दूर में फैली हुई इसकी शाखाएं हैं। इसके अलावा बोला जाता है कि इस पेड़ को काटना या फिर डिस्ट्रॉय करना नामुमकिन है, क्योंकि इस पेड़ में स्वयं विष्णु भगवान और साथ ही में ब्रह्मा जी का इसमें वास है। और जैसे काशी इस वर्ल्ड का आखिरी शहर है, वैसे ये पेड़ भी इस वर्ल्ड का आखिरी पेड़ है। खैर इसके बाद के सीन्स में हम लोग देखते हैं कि ashwathama भैरवा से बचा के सुमति को सुरक्षित शंबाला ले आते हैं। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ऑल्दो यहाँ पे ashwathama इनके साथ में, लेकिन यहाँ पे पीछे इनकी ट्रेनिंग और प्रैक्टिस चल रही है आगे आने वाले बड़े वॉर के लिए। साथ ही में सुमति के शंबाला आते ही शंबाला में बारिश शुरू हो जाती है, जो कि ये इंडिकेट करता है कि उनकी जो एक होप थी वो अब वापस आ चुकी है, जो कि इस धरती पे खुशहाली और हरियाली ला सकता है, जो कि और कोई नहीं kalki है। साथ ही में इसी सीन में हम लोग यहाँ पे जगह जगह पे कई सारी मूर्तियां देख सकते हैं जो कि गरुड़ देव की है। और अगर आपको नहीं पता तो फिर गरुड़ देव भगवान विष्णु के ही वाहन है। तो अब वो पेड़ यहाँ पे सेंस बनाता है क्योंकि अश्वत्था ट्री में विष्णु जी का वास है। ये सब देख के मैं तो बोलूंगा कि मेकर्स ने इसकी छोटी से छोटी डिटेल पे अच्छे से काम किया है। खैर इसके बाद हम लोग शाश्वत चटर्जी के कैरेक्टर को इनसे बात करते हुए देख सकते हैं, जो कि हमें शंबाला में भी देखने को मिली थी सुमति के साथ में। तो मैं भी ऐसा हो सकता है कि सुमति का यहाँ पे रेडर्स से बच के निकल के भागने में इनका एक बहुत बड़ा रोल हो। इसके बाद हम लोग इनको अपने हाथ से लेजर चलाते हुए देख सकते हैं, जिसका मतलब ये कि इनको ऑल द टाइम अपने साथ गन कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। ये कभी भी और कहीं पे भी किसी को भी मार सकते हैं। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि भैरवा ashwathama को फाइट में अच्छी खासी टक्कर दे रहा है। वो आई थिंक मेरे हिसाब से उसके सूट के बदौलत ही होगा, वरना किसी नॉर्मल इंसान का ashwathama को ऐसे टक्कर देना पॉसिबल ही नहीं है, अनलेस एंड अनटिल कि उसको कोई पावर मिली हो। तो इसी फाइट के बीच में अपने को ashwathama के महाभारत के टाइम के कुछ शॉट्स दिखाए जाते हैं, जो कि देखने में वाकई में काफी ज्यादा अच्छा लग रहा था। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ashwathama को किसी ने एकदम जोर से मारा है, जिसका इम्पैक्ट इतना ज्यादा था कि पहले तो वो पीछे पड़ी बॉडी से टकराता लेकिन फिर भी वो नहीं रुकता। ये फोर्स इतना ज्यादा था कि ashwathama के पीछे पड़े हाथी से टकराने के बाद भी हाथी भी कुछ दूर तक घिसते हुए जाता है। तो इस सीन को अगर आप ध्यान से देखते हो तो फिर यहाँ पे आपको व्हाइट कलर के कपड़े में कोई खड़ा हुआ दिख जाएगा, जिसने ashwathama को इतना जोर से मारा था। अब कई लोगों को तो ये श्री कृष्ण लग रहा है, बट आई थिंक ये कृष्णा नहीं है, ये कोई और है। तो मेरे हिसाब से ये और कोई नहीं, भीम हो सकते हैं। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप इस सीन को अगर ध्यान से देखते हो तो फिर यहाँ पे आपको इसकी हाइट और बॉडी भीम से काफी हद तक रिसेंबल करती हुई दिखेगी। और इस सीन में हम लोग गधे को भी उड़ते हुए देख सकते हैं, जो कि भीम का वेपन था। वहीं पे हम लोग ये वाले सीन को भी देख सकते हैं जहाँ पे ashwathama ने अपना ब्रह्मास्त्र चलाया था उत्तरा के पेट में पल रहे बच्चे को मारने के लिए। अब ashwathama उत्तरा को तीर क्यों मारते हैं और इसके पीछे की क्या स्टोरी है, सब मैंने अपने एक वीडियो में कवर किया है, चाहो तो आप वो देख सकते हो। तो देखो मूवी के अंदर ये सारे सीन्स देखने में मजा तो आने वाला है। खैर इसके बाद हम लोग कली या फिर कहे तो सुप्रीम यास्किन का सीन देखते हैं, जो कि देखने में सच में काफी बैड एस था, जो खुद एक चैम्बर में था। और अगर हम लोग नोटिस करते तो फिर उसके आजू बाजू में और दो चैम्बर्स है जिसमें बॉडी रखी गई है। तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे ये दोनों बॉडीज ऐसा स्टॉक रखी होगी या फिर इन प्रोसेस होगी, जिनके वजह से यास्किन जिंदा रहता है। इस सीन में अपने को कली का बैक व्यू देखने को मिलता है, जिसके आजू बाजू में अपने को छह बॉल्स देखने को मिलती है। अगर ये भी कोई बॉल है तो जो कि रिवॉल्व कर रही है। एंड इसे देख के मुझे लिटरली नरूटो की याद आ गई, लेकिन खैर उस तरफ नहीं जाते, but I am pretty sure कि ये बॉल्स कोई बड़ी पावर्स होल्ड करते हैं। बट अगर ये वाला बॉल बॉल में से एक नहीं है तो फिर अगर ये पांच ही बॉल है तो फिर मे बी ये कली के उन पांच चीजों को रिसेंबल करता है जिसमें कली का वास होता है, जो कि है हिंसा, शराब, सोना, लालच और जुआ। इसके अलावा अगर हम लोग ध्यान से देखें तो फिर यास्किन के बैक से एक कॉर्ड टाइप कुछ निकल रहा है जो कि सीधे जाके पानी के अंदर जा रहा है और वैसे ही एक कॉर्ड यास्किन के सर से अटैच्ड है। तो पॉसिबली ये कॉर्ड यास्किन की बॉडी को मेंटेन करने के लिए होगा और उसकी बॉडी के अंदर कली की कॉन्शियसनेस को इस बॉडी में रखने के लिए यूज किया गया होगा, जहाँ पे हो सकता है कि यास्किन के सर पे लगे इस कॉर्ड की वजह से ही उसके सर पे ये यास्किन के सर पे ये लाल कलर का पावरफुल क्रैक आ गया है, जिसे स्टिचेस के जरिए जॉइंट रखने की कोशिश की गई है। यहाँ और यहाँ आप वो स्टिचेस नोटिस कर सकते हो। फिर हमें वही ग्लिम्स का शॉट देखने को मिलता है जो कि यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट है। पहले यहाँ ढक्कन नहीं था, अब यहाँ पे ढक्कन आ चुका है और यहाँ पे पीछे पहले कोई नहीं था, अब यहाँ पे कई सारे बंदे चलते हुए दिख रहे हैं, जिससे ये आइडिया लगता है कि ये कोई मशीन या फिर चैम्बर का कोई पार्ट नहीं है, ये सिर्फ एक नॉर्मल विंडो टाइप है। वहीं पे इस सीन के आगे अपने को और भी कई चीजें देखने को मिलती है। तो ये सब देखने के बाद ऐसा लगता है कि हो सकता है कि यास्किन यहाँ पे इस मशीन के जरिए किसी भी प्रेग्नेंट लेडी को चेक करवाता है। अगर वो बच्चा उसके लिए यूजफुल है तो फिर वो अपने यहाँ पे उसे मंगाता होगा, इस चैम्बर में डालता होगा, जहाँ हो सकता है कि इस चैम्बर के अंदर लिक्विड की वजह से वो बच्चा समय से पहले बड़ा हो जाता है। आई I mean mean, उसकी ग्रोथ फटाफट होती है एंड then वो उसको अपने लिए यूज करता है। एंड मे भी ऐसा हो सकता है कि ये मशीन सिर्फ चेक करने के लिए ना हो, इस मशीन का यूज करके कुछ ऐसी चीज हो जो कि बच्चों के अंदर उनके पैदा होने से पहले ही उनके अंदर इम्प्लांट की जा रही हो, जो कि यास्किन के काम आए। जिसके बाद हम लोग ये वाला शॉट देखते हैं जहाँ पे अपने को ये मालूम पड़ता है कि एक शंबाला ही ऐसी जगह बची है जहाँ पे अभी भी भगवान की पूजा की जाती है, मंदिर है और उनका विश्वास भगवान में है। जिसके बाद अपने को वापस से भैरवा और ashwathama की फाइट दिखाई जाती है, जो कि मोस्ट प्रोबेबली ये मूवी के एंडिंग एंडिंग की फाइट होगी। और यहाँ पे भैरवा ashwathama के साथ में दूसरी बार फाइट कर रहा है, क्योंकि पहली बार वो फाइट हार जाता है, जहाँ पे वो प्रोबेबली मिसाइल ही सबका यूज करता है और ashwathama उसे पकड़ के उसी की तरफ फेंक देते हैं। और इसी के बाद अपने को फाइनली इस trailer का सबसे अनएक्सपेक्टेड चीज देखने को मिलता है, जो कि है बुज्जी का ट्रांसफॉर्मेशन। मैं इस trailer में सच में ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था और इसे देख के मैं खुश इसीलिए हुआ क्योंकि इसका वीएफएक्स इन लोगों ने काफी अच्छे से पुल आउट किया है। एंड मैंने ये कई लोगों के मुंह से सुना है कि Prabhas के फेशियल एक्सप्रेशंस इतने अच्छे से बाहर निकल के नहीं आते हैं, जिसे मैंने भी कई बार नोटिस किया है। बट इस trailer में भैरवा का वो एविल लाफ और उसके एक्सप्रेशन सच में अलग लेवल का था। हिंदी में देखने में इतना मजा नहीं आता, बट तेलुगु में उसके एक्सप्रेशन के साथ में ये लाफ फुल गूजबम्प्स मजा आ जाता है। आपको मैं एक बार सुना देता हूँ।
प्रिपेयर వచ్చిన.
खैर बुज्जी का ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है ये काफी हद तक एक डॉग या कहे तो फिर एक कुत्ते की तरह लग रहा है और भैरवा इसको हैंडल कर रहा है, जो कि मे बी काल भैरव और उनके वाहन को शो करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि काल भैरव का वाहन भी एक डॉग ही है। इन सब के अलावा trailer के बैकग्राउंड में जो सॉन्ग चल रहा है वो भी I think एक मीनिंग होल्ड करता है, जिसके बारे में हम अगली वीडियो में बात करेंगे अपनी थियोरी वाली वीडियो में। तो इसीलिए अगर आपने अब तक ये वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर जरूर कर लेना। बाकी मुझे तो ये वाला trailer सच में काफी ज्यादा अच्छा लगा, हेट करने वाले हेट करते रह जाएंगे। बाकी आप बताओ आपको ये कैसा लगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई थियरी या फिर कोई डिटेल्स हो तो फिर वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपने अब तक मेरी ये वाली वीडियोस नहीं देखी तो इसे भी चेकआउट कर लेना। मिलूंगा मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।